Chor ki darhi mein tinka।
एक बार का जिक्र है कि एक छोटे से गांव में एक चोर रहता था। चोर हर रोज लोगों की चीजें चुरा कर अपने घर में छुपाता था। गांव वाले इस चोर के बारे में जानते थे, लेकिन कभी भी उसे पकड़ने में कामयाब नहीं हो पाते थे। एक दिन चोर एक खेत में चोरी करते हुए पकड़ा गया। जब लोगों ने चोर की तलाश की तो इन्होंने देखा कि चोर की दाढ़ी में एक छोटा सा तनका फंस गया है। ये तनका चोर की दाढ़ी में से नजर आ रहा था और इसका चेहरा पोशीदा नहीं था। गांव के लोगों ने चोर की दाढ़ी में फंसे हुए तनके की तरफ इशारा किया और कहा, देखो, ये तनका इसकी चोरी की अलामत है। चोर ने तनका निकालने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा। इन्होंने चोर के घर की तलाशी ली और वहां बहुत सारी चोरी शुदा चीजें मिल गईं। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि छोटे जराइम और छोटी अलामात बड़े जुर्म की तरफ इशारा करती हैं। इस तरह एक चोर की दाढ़ी में छोटा सा तनका बड़े जुर्म की निशानदही कर सकता है।